Hello everyone, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। तो आज इस video में हम काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वो है पढ़ाई करने का सही तरीका क्या है कि आपके graduation में अच्छे मार्क्स आएँ। तो आप सभी को पता ही है दिसंबर में आपके exams होंगे, बी ए बी कॉम जो भी आप कर रहे हैं। एंड I hope कि आपने प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर दी होगी। बट अगर आपने अब तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि दिसंबर में, दिसंबर के मिड से आपके exam स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप अभी भी नहीं पढ़ेंगे तो exam टाइम पर काफ़ी बर्डन हो जाएगा, ठीक है। तो आज इस video में हम डिस्कस करेंगे कि पढ़ने का सही तरीका क्या होना चाहिए कि आप जो भी exam देंगे, चाहे आप बीए के exams दें, चाहे आप कोई कॉम्पिटिटिव exam दें, आपके अच्छे मार्क्स आएँ एंड आप जो भी मेहनत कर रहे हैं उसका सही आपको रिज़ल्ट मिले। तो देखिए, पढ़ने का सही तरीका जो है वो ये होता है। सबसे पहले तो मैं बीए का बता देती हूँ, बीए बी कॉम आप जो भी कर रहे हैं, तो अगर आप graduation कर रहे हैं तो exams की काफ़ी टेंशन होगी आपको। अगर आपने अभी जस्ट फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिया है तो आपको कुछ पता भी नहीं होगा कि exams कैसे होते हैं, क्वेश्चन पेपर कैसा होता है, है ना। तो इसीलिए आपके लिए भी video काफ़ी हेल्पफुल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अगर आप graduation का exam देने वाले हैं तो मैं आपको बोलना चाहूँगी कि आप अपनी प्रिपरेशन के लिए YouTube videos देख सकते हैं। हमने भी काफ़ी मटेरियल अपलोड कर रखा है आपके सिलेबस में से, तो आप वो देख सकते हैं। या फिर सबसे पहले तो आपको सिलेबस अच्छे से समझना होगा कि आपका सिलेबस क्या है, क्योंकि सिलेबस जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपको सिलेबस अच्छे से पता है तो आप अच्छे से मटेरियल ढूंढ कर अपना पढ़ सकते हैं। बट अगर आपको सिलेबस ही नहीं पता तो आप कहाँ से मटेरियल ढूंढेंगे पढ़ाई के लिए, ठीक है। तो बुक्स तो मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप बुक्स वगैरह लेने का झंझट मत करिएगा, क्योंकि क्या होता है, काफ़ी बच्चे हैं जो मुझसे पूछ रहे हैं कि मैम कौन सी बुक लेनी चाहिए। बट बुक का ये होता है कि अगर आप बुक लेंगे तो हर सेमेस्टर में आपका सिलेबस चेंज होता रहता है। अभी आपका कुछ सिलेबस है, सेकंड सेमेस्टर में आपका कुछ और सिलेबस होगा। तो आप हर सेमेस्टर में अगर बुक्स लेंगे, एंड आपको पता ही है बुक्स का खर्चा भी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो इतनी महंगी बुक अगर आप ख़रीदेंगे हर सेमेस्टर में तो हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता। अगर आप अफोर्ड कर पाए तो आप ले सकते हैं। अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते बुक लेना तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि बुक लेने की बजाय आप एक टेन ईयर आता है, जैसे पॉलिटिकल साइंस का ले सकते हैं आप टेन ईयर, हर सब्जेक्ट का टेन ईयर आता है। टेन ईयर में क्या होता है, पिछले दस सालों में जो भी क्वेश्चंस आए हैं प्रीवियस ईयर में, उनके आंसर्स बिल्कुल अच्छे से दिए होते हैं विद एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो टेन ईयर जो है उससे आपकी काफ़ी मदद हो जाएगी, तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप टेन ईयर ले सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब पर भी आप अलग अलग वीडियोस अवेलेबल होती हैं, आपका जो भी टॉपिक है उससे रिलेटेड, तो आप वो देख सकते हैं, ठीक है। एंड और आप ये कर सकते हैं, आप जिस भी कॉलेज में होंगे उसका कोई ग्रुप बना होगा, वहाँ पर भी आपके टीचर्स जो मटेरियल सेंड करते हैं आप उनको भी अच्छे से पढ़ते रहिएगा, ठीक है। तो बुक्स तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि आप बुक्स लेने के बजाय टेन ईयर ले सकते हैं। टेन ईयर आपका अच्छे से आपकी हेल्प कर देगा exam में। इसके अलावा बुक्स आपके जो भी टीचर्स आपको जो भी बुक बताएं, आप ये कर सकते हैं, आपके कॉलेज में जो लाइब्रेरी होगी नॉन के स्टूडेंट्स की, उस लाइब्रेरी से आप अपनी बुक इशू करवा सकते हैं, ठीक है। तो लाइब्रेरी से आप बुक इशू करवा लीजिएगा, इससे भी आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। क्योंकि क्या होता है एन सी मैम में आप अगर बुक इशू करवाते हैं तो वन वीक के लिए आपको वो बुक मिलती है, तो वन वीक में आपकी अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी, उस बुक से आप अच्छे से पढ़ पाएंगे, नोट्स बना पाएंगे, ठीक है। तो आप लाइब्रेरी से बुक इशू करवा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा मन नहीं करता अगर आपका पढ़ने का, तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगी कि अगर आप अभी नहीं पढ़ेंगे तो exam के टाइम पर आप जब exam देने बैठेंगे तो आपके दिमाग में कुछ भी नहीं आएगा कि क्या लिखना है, देन आप कैसे आंसर्स राइटिंग करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए अभी आपको टॉपिक्स जो है वो अच्छे से समझने होंगे, ठीक है। हम भी ट्राई करते रहेंगे, वीडियोस अपलोड करते रहेंगे पढ़ाई से रिलेटेड, तो वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अब तक मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको यूज़फुल लगी, ठीक है। ऐसी करियर गाइडेंस के लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम ऐसे ही आपको करियर के लिए भी गाइड करते रहेंगे कि आपको इन फ्यूचर क्या करना चाहिए, क्योंकि आपने अभी जस्ट ट्वेल्थ करके एडमिशन लिया है फर्स्ट सेमेस्टर में, या फिर अगर आप सेकेंड ईयर में भी हैं, या फिर अगर आप ट्वेल्थ क्लास के किसी स्टूडेंट को भी ये वीडियो दिखाएंगे तो उनके मन में भी काफ़ी डाउट होता है कि उनको आगे क्या करना चाहिए, ठीक है। तो करियर गाइडेंस के लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you very much.